हलो एवरीवन वेलकम टो नॉलेज़ प्लस इस वीडिए हम लोग इंडियन और इकोनोमी को रिवाइज करने जा रहे हैं तो आए शुरू करते हैं आज का वीडियो आज का हमारा टॉपिक है इकनोमी सबसे पहले में लोग इंट्रोडक्शन के बारे में देखते हैं हमारा इक दो आधमी के बिच में दो अजेंट के बिच में मतलब कि या तो परसं हो दो कंट्री समय बहुता है इक एकनोमिक सिस्टम एकनोमिक सिस्टम होता है अ फिर ट्रेड, यान ब्यापार, फिर किसी भी समान का या सरविसं का दो इकोनुमी में लिए तेन तरह कहते होगते हैं Capitalist at जिसमें पुझिवाधी नेचर का होता है। जहाँ पर हर चीच private होता है। जहाँ पर हर्थी प्राइवेट होता है पर हमेरीका कैपिस्ट्री सेसर्कारीज नहीं होता है की चिर्शीं सर कारी नियुक्त होता हिए depend गवबर्मेंट के लावे रियरली वहां पर कुछ सरकारी होता है यहाँ पर हरी सरकार का होता है यहां पर हर चीत सरकार का होता है जितना प्रश्पोर्ट का मेडियम है या फिर कोई फैक्टरी है सारा कुछ यहां पर पबलीक होता है पबलीक यानि कि सरकार का जनता का होता है अच्छा अच्छा एक्जांपल रसिया को बोल जाता है और सब्सक्राइब और सरकारी दोनों होता है यहां पर प्राइबेट होता है सबसे पहले तीनों याद रखें और मिक्स्ट इकनोमिक यहां पर अलग अलग झालग एकनोमिक डिलापमेंटरह पंगत्रॉफ होता है यहां-ठीष प्रेद्र में जितने भी समान का प्रोडूस हो रहा हैं जितना विचुछ का प्रोड़क्सन हो रहा है ठीक है माली के पिछले साल 500 trao का समान प्रॉडीस रहा था उसका मड़ा तो इसका क्वान्टीटी की बाद क्या जा रहा है इसको मतलोग हो उसको दिGUंख मेरग और हम अब क्रफोल को मेरगे जाता हैं अन्यक्तित को एकनोमी मेरे से का जूट कैसे knife करते हैं एक आदमी कितना एक साल में प्रोडक्शन कर रहा है ठीक है इस तरीके यह सब कुछ मेजर्मेंट है जीडिपी जीएनपी भाग के हम लोग आगे पढ़ेंगे ठीक है एकनोमिक डेवलप्मेंट क्या होते है क्वांटिटी न देखकर के क्वाइलीटी पे डिपेंड करता है एकनोमिक डेलपन्ट का मतलों कि तना क्वाइलिटी इंड़ आ इस तरीके से इकनोमिक डिवलप्मेंट में क्वाइलिटी पे डिपेंड किया जाता है और इकनोमिक ग्रोथ क्वांटिटी पे डिपेंड करता है नेक्स्ट है कि हमें डिवलप्मेंट इंडेक्स इसको डिवलप्मेंट में इसको डिवलप्मेंट में दो इकनोमिस्ट का नाम याद रखिय ठीक है इसमें तीन डाइमेंसन होते हैं पाला है हेल्दी लाइफ वहां का एक्सेस टू नॉलिज वहां के लिए ट्रेसी कैसा है और स्टेंडर्ड ओफ लीविंग वहां पर रहने का अस्तर कैसा है उसको हम लोग मतले तीनों के अधार पर एक रैंकिंग त्यार किया जाता है जिसको हिमन डेवलप्मेंट इंडेक्स के नाम से जाना जाता ठीक है इसको निकाला जा रहा है नाइंटी नाइटी थीडिये से लेकिनों निसको नब्वे में ही डेवलप किया गया था इसको दो एकोनोमिस्ट का नाम याद रखेंगा महभूब उल्हक और अमार्त सेन एक उसी का अल्टरनेटिव मेजर है एसडी है कि जैसे ही फोक्सिंग ओन देमांट ओप पहाटी ना कंट्री इसमें किसी कंट्री में कितना पहाटी इस पर फोकेस किया जाता है इट इन इंडिकेशन ओप दा स्टेंडर्ड ओफ लिविंग ने कंट्री एक तरह से बोल सकते इसमें तीन चीश्व मेजर करता था हेल्थ एजुकेशन एंड लिविंग इस्टेंडर्ड इसमें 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 इस्टेंडर्ड पर मेजर करता है तो इन इसका इंडिकेटर क्या है तो कि इतने दीन तक जीता है उसका एबरेज एज उसको उसको अनुप्लाइमेंट लंभे समय के लिए कितना नीप राइमेंट है ठीक है लिट्रेसी शिए शिल वहां पे कितना लोग मतलब की काम करने में कितने सक्ष में यह सब को मेजर करके के एच्पाअ निकाला जाता है जेंडर इनिक्वलीटी इंडेक्स किया है इसमें बताया जाता है कि मेल और फिमल की बीच में किदन कीतना डिफिरेंस वहां पर हो रहा है ठीक है तो कैसे छूप पर रहेगाकर है ती काफी ज्यादा घ्राइब हिए त्कैम को निकाला जाता है जेंडल इनीकोलेटी इंडेक्स मल्टी-डिमे Mirovati ndyx प्वाच इंदेक्स एक हुत है MPI क्या होता है ठीक है जिससे एक ही याद मीर जब कमाने गरीब का नम सुनते हुए ना। तो हम लोग के दिमाग में बैट गए कि किसी के पास पैसा नहीं है लेकिन ऐसा भी तो एक तरह से वह भी गरीब है क्योंकि उसका हेल्थ खराब है एक तरीके से तो भी तरीके का पूर ही हुआ है ना तो इसी को बलते मल्टीड एमेंसल प्रटी मतलब की एक नहीं कई तरीके से आप गरीवी को देखा जाता है ठीक है क्या क्या देखा जाता है इसमें एक आदमी के रूप में माल इसके पास बहुत पैसा लेकिन उसके पास सिख्षा नहीं हो एक तरफ भी गरीब है ठीक है तो भी तरफ के गरीब है एंपी आई के लॉंच किया जाता है इसको मिला करके ठीक है इसके में तीन पर लियर है तीन आदमी मिल करके इसको मिनाते हैं ऑक्सपोर्ट पोवर्टी हीमन डेवलप्मेंट इनिसियाटिव और इवन डिप उनाइटे नेशनल डेवलेप्मे इसके मनतों इनके द्वार किया था जाता है इसमें इसका टार्गेट रहे थैंकों सा कंट्री कितना सांत है तो कैसे जाने है कितना सांत है तो फिन देखा जाता है को से टरिकेसों कितना है वहाँ पर होता है को मुझनल राइट कितना है भेदवाव कितना है यह दूनिया में एक ऐसा कंट्री है भूतान जो अपने जीडीपी मतलजी दीकालना का वहाँ का अलग तरीका है अपना एक unison trading जारि करता है ह exactly happiness GDP जारी करता है सब्रीटेस्ट भूटान तोट अब डूंत दुनिया के एक यहान पढ़िक तो ऊभसले के क्नरी में लोग कितने खूष है ज्युद्स जारी करने का डीकैटर है जैसे लाँ देखा जाता है जोड़ जोड़ तो फिर आदमी खूस है तो को फैसा ठीक है अदमी का फैसा ठीक है आदमी की ठीक ठाक है तो है सब्कूर्षाइबलिक बाटते है पूरे को 3 में बाहते है कर प्राइमरी सेकंडरी इसको सरवी सेक्टरा इंथ जी एक्तिवीटी तो टरसेक्टर के उसका हुईन करते हैं एक्तिविटी में नेंसरे के सेक्टर घृषट में आता है तो भी मतलoh की प्राइमरी को सर्विस सेक्टर बदलने बीच का यहां पिनिस किया जाता एक टर्सेरी सेक्टर में आता है अब लोग पढ़ते नेशनल इनकम के बारे में किसी कंट्री का कितना इंकम है इसके बारे में लोग पढ़ते हैं नेशनल इंकम मेजर्स दर नेट वैल्यू अब गूड्स अंड सर्विसेज प्रोड्यूस्ट इन अ कंट्री डिरिंग यह एंड इट अल्सों इंक्लूड नेट फ्रेक्टर इंकम फ्रोम एप्रोड तो नेशनल इंकम में क्या क्या इस घ्टर नेशनल इंकम में इटर इटर कर सकते हैं Welt नेशनल इंकम कि तो नेट नेशने पॉड़ाट्ट नेशनद इंकेवायं साल में और कखेवे इंकम त् brat इंकम करते करके त्यों सारे डाटा को हैं डिख सकता चीप क्या होता है तो घ्योकर बॉस्त प्रड़क्टvate इसके लिए पहलोलों को घड़ीपी समझना होगा gdp है क्या सुझ अंतक दूड़ी को इतना का बाउन्डरी है इसकी अंदर जो भी प्रोडक्षण हो रहा है तो गूड़ीश वह सरवीस हो फ् desse Chernobyl का प्रोड़क्षण हो फिर फैक्टरी में ले जाया गया तो वहां पर उसमें ब्रेड बनाया ब्रेड बना को उसका दाम 12 रुपया हो गया मार्केट मों 15 रुपया ठीक है तो हम लोग यहां पर 15 रुपया करेंगे ना कि 10 12 15 तीनों नहीं यह करेंगे तो फाइनल प्रोडक्ट जो आ रहा है उसी कम लेकिन इस ही गयहां को फैक्टरी वाला खरिकता है जैसे माल यह कोई ब्रेड बनाता थे प्रेट को लग खरी देगा तो यहां पर फाइनल प्रोडक्ट नहीं है क्योंकि अभी इसका प्रोसेस होना बाकि है फिर आप बनाएगा उसका फिर उससे ब्रेड बनाएगा यहां जहां जहां इंडिया का इंडिया का इंबेश्डर होते हैं जो आई-ए-फ-ए-स ओफिसर होता है तरीक इंबेशी केमपस के अंदर जो भी प्रोडक्षन होत रहा है उसको अब लोग GDP में मेंजर करते हैं तो एक बुक में अपको नहीं लिखा हुआ मिलेगा तो इंबेसी में जो भी होता है इंबेसी में जो प्रोडक्शन होता क्योंकि इंबेसी को राष्ट का संपत्ति माना जाता है ठीक है इंबेसी को राष्ट का संपत्ति माना जाता भले हो विदेश में हो तो इंबेसी को भी हम लोग GDP में एड करते हैं इस बिस्किट भी किरा है या पिर कुछ खाने का समाने कोई बिक्राइट अब्स में तो भी इंडिया के डिपी में कउट होता हैं टीक यह हो च्रोंश टो मेस्टिक प्रोड़क्ट dif GDP लेकिन NDP एक्च्वली क्या है इसमें GDP तो हम समझ गए NDP क्या है तो देखिए जैसे किसी चीज़ का प्रोडक्शन होता है तो प्रोडक्शन करने में जो फैक्टर लगता है फैक्टर करने मतलब कि माली जी कि 15 रुपया का ब्रेट प्रोडूस हुआ था इसमें हम लोग को क् होता उसको चेंज करना पड़ता है समय समय पर खराब हो जाता है मसीन को मेंटेन करना पड़ता है तो एक तरह से हमारा खर्च हो रहा है ना जैसे माली जी कि 500 का प्रोडक्शन हुआ और मसीन उसमें 10 रुपया का खतम हो गया मजदूरी हमको 50 रुपया देना पड़ा ठीक ह तो हमारा और भी कई चीज जैसे 300 का कुछ समान खरीदे थे 500 का प्रोड़क्ट बनायों तो उसमें जो रो मेटेरी लगा उसका 300 रुपया हो गया हमारा प्रोफिट कितना हो रहा है यहां पर देड़स वहीं प्रोफिट हुआ या फिर जो भी माइनस करेंगे आइधिंक 140 आ प्रोड़क्ट को बनाने में जो बरबाद हुआ है कोई भी चीज जो बरबाद हुआ कैपिटल स्टोक हो या फिर जो कुछ भी खर्च आया उसको माइनस कर देंगे GDP में से तो हमको NDP मिलेगा अब उससे ग्रोस नेशनल प्रोड़क्ट एक क्या है तो नेशनल प्रोड़क् जैसे जी एनपी यही है कि एदि जीडीपी में से बीदेशी का जो इंकम है उसको माइनस कर दें और बाहर में जो इंडियन लोग कमा रहे है उसको एड कर दें मतलब माइनस कर दें हम लोग बीदेशी के इंकम को जो फॉरेन कंट्री के लोग इंडिया में रहे हैं ठीक है या फिर इंडिया में जो फॉरेन इंबेसी है उसका भी माइनस करना पड़ेगा और क्या एड क्या करतें इंडियन जो बाहर रह रहे हैं ठीक है इंडियन जो बाहर रह रहे हैं तो जो हमारे पास आएगा वह कहलाएगा जी एन पी वह हमारे कंट्री का प्रोड़क्शन हुआ एनन पी क्या है तो जी एन पी में से माइनस कर देंगे डिप्रेसियेशन भैलू को डिप्रेसियेशन भैलू यानि कि जो बरवाद हुआ यूद्ध करने में उसको माइनस कर देंगे तो हो जाएगा एनन पी तहां पर दो टर्म हम लोग पढ़ें सबसे पहले गड़ी उसमें से डिप्रेसैसं को माइनस करेंगे त Holmes अएगा आगा इन पी है धीक है अब देखते पर कैपिना इंकम क्या होता है एक कंट्री में टोटल नेशनल इंकम हीसे चोंट्री का नेशनल इंकम उसको डिवाइड करते हैं टोटल पोपूलेशन से तो हमारे कंट्री का एभरेज इंकम आता है एक वेक्ति का जluent वॉता है परतफर्न कि परसनल इंकम तो यहां पर सब्सक्राइब करने के लिए किया जाता है तो जितना का वो ट्रांसफर पेमेंट किया है तो कोई आदमी जितने का साल भर में ट्रांजक्षन किया है उसको और अड़े सब्सक्राइब करते हैं जैसे किसी कंट्री का परसनल इंकम निकालना तो ऐसे समझे कि आदमें जीतना कमाया है मालेजी के साल भर में वह पांच लाख रुपया कमाया है ठीक है लेकिन उसमें से माइनस क्या करेंगे जितना उसको सरकार के तरफ से सबसीडी मिला है मालेजी कंट्री मिल गया साल भर में दोहजार उसको अलावे और भी सोसल बेनिफिट उसको मिल गया ठीक है तो लाग जो का उसका इंकम था उसमें से सब को माइनस कर देंगे सरकार का खर्च उस पे आया है उसको माइनस कर तुसको लोग मिल जाएगा personal income तुसके और क्या करेंगे टेक्स को add कर देंगे थीक वो दिया था ना तो उसका income में था वह सब कलकुलेशन करके personal income निकाला जाता है ठीक है क्योंकि जैसे 5 लाथ तुसका इंडारेक्ट हमको दीख रहे की 5 लाख उसका है लेकिन उसको और मिला सरकार के तरफ से माले में साल भर में सबस्राइल करके तो उसका इनकम्ट बेंगए अब जो है जीडीप काउंट करने का मैंत है जीडीप को काउंट करने लिए इनकम मेठाट भी ठीक है रहक है कि आप देखते kont säga एम सब्सक्राइब क्या किया जाता है हम लोग कंट्री के जितने लोग है उसको एड कर दिया जाता है लेकिन इसमें प्रोलम क्या है एक आदमी के कितना इंकम है गवर्मेंट का पास यह डाटा नहीं है जैसे जितने भी और करते हैं सब्सक्राइब करते हैं या प्राइवेट ऑफिस में वर्क करते हैं लेकिन जो अपना दुकान बर्च कितना नहीं होता है इसका नहीं reviewing problem होता है उसके बाग Tail expenditure मेतर्च मेझान ज़िक एक कितना खर्च कर रहा है एक आदमी कितना खर्च कर रहा इसको देखा जाता है तो कैसे पता चले कुछ कपड़idez जीतने का समान भी कर आhhhh market में उसे पता कर लेंगे कितना खर्च हो रहा है थे एक प्रोब्लम है क्यों कि आदमी कितना कमा रहा है उसका सारा तो इसके लिए प्रोब्लम क्या होगा कि जो जीडीपी निकला एक्सपेंडिचर वाला उसमें सेविंग को एड कर देंगे तो सेविंग बैंक में करता है लेकिन कोई जरू नहीं कि सब कोई अपना पैसा बैंक में डालता ही है कुछ पैसा अपने घर पर भी लोग रखता है ठीक एक्सपेंडिचर और इंकम मेथड दोनों की उचके जाता है अनुमान लगा जाता है जनरली डाइबल डाटा उन सेविंग कंजमसर नोट इजली अबलेबल एक्सपेंडिचर मेथड जो है काफी ज्यादा डिफिकल्ट है इनकम मेथड को अधिकांस्ता कंट्री के दोरा य नहीं माना जाता है इसमें बोला गया था कि एक आदमी का इंकम 20 रुपया है साल भर में एक आदमी का इनकम 20 रुपया था इंडिपेंडेंडेस के बाद अजादी के बाद दाश्क आप इस्टमेशन आफ नेशनल इंकमिन हैं इंट्रेस्टे टू टू सीचाओ घठन किया तो जो एक होता है तो जीडिपी निकालने के लिए यूइसा एक बेस यह लिया जाता है जैसे अभी जो बेस यह है धो किए किसी कंट्री में एक प्रोडप्शन हुआ 50 के जी भीट गें हूं 20 के जी चावल है ना तीस के पल सेज माली कितना है प्रोडप्शन को प्रोडप्षन होता है एकजांपल के लिए तो इसका प्राइस और माले बार उपे के जी इसका था ठीक है दाल का तो जो हम लोग प्राइस निकालेंगे दुझारी गारा बारा में उसको एड़ करने पर जो आएगा उकाला जाता उसको रियल जीडीपी बोलते हैं ठीक है अभी जैसे अभी क्या होगा माली उतना ही चीज का माली पजास के अभी प्राइस बढ़ गया होगा अभी तो बढ़ा हुआ प्राइस पर निकाला जाएगा अभी के प्राइस पर कल्कुलेट करेंगे उसको बोलेंगे निकालेंगे आज के प्राइस पर निकालेंगे उसको बोलेंगे निकालेंगे आज के प्राइस पर निकालेंगे उसका उसको बोलेंगे नोमिनल फिर दूसरी अभी जो बेशी है दुज़य गारावारा पहले लिवाइज किया जाता है सरकार दोरा ऐसा कोby रूल नहीं है कि हर आठ साल पर रिवाइज होता है याद लेकिन एक ट्रेडिशन बन गया कि जब सताठ एकार सल तो ग्वश्य कर देती हो तो आठ सल पहले के प्राइस कर रहा है तो नोमिनल जीडिपी हमेशा रियल जीडिपी के बड़ा होता है अब को यह कोश्चन आज है कि नॉमिनल और रियल कभी एक्वल हो सकता है तहां हो सकता है कब जब बेस एयर और करेंट यह दोनों सेम हो माली जी कि दोज़िगारा बार बार में ही जब निकाला गया होगा तो बराबर हो गया हो जब रहा जाता है तो और नोर्माली क्या होता है तो होता है minute तियुए में यह लोग महंगाई को जोड़ें इंफिलेशन को जोड़ें ठीक है क्योंकि real GDP तुझे रिकार निकला है कि निकला उसको बनाया गया था इंडिपेंडेंट Community 15 शांप नानुमीय में दो डїपार्टमेंट को मर्ज करके Department of Statistics और डेपार्टमेंट प्रोर्ग्राम इंपांगी इंप्लीमेंटेशन यह दोनों जिकर के बनाया गया था इसको मौस्पी को इसका दो विंग है पहला क्या है एक तो स्टैटिक्स से रिलेटेन नाम से पताया दाब मिनिस्ट्री प्रोग्राम किसी प्रोग्राम को लागो करवाने का जीमा इसके उपर होता है जो गवर्मेंट का प्रोग्राम होता है जो समझ सकते हैं इसका डाटा करेक्ट करने काम है अस्टेटिक विंग्स में दो संस्था एक है CSO एक है NSSO सब्सक्राइब करें धन्यवाद